नमस्कार साथियों, ASP Coaching Jaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है दोस्तों। सभी लोग जुड़ चुके हैं, राकेश बस्सी, रितु कुमारी, चौधरी जी, राम हरि गोरवाल, सभी का तहे दिल से स्वागत है। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे दोस्तों। फटाफट अपना जो लिंक है एक बार सारे के सारे ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए और अपने अपने स्टेटस में चिपका लीजिए अगर किसी को प्रॉब्लम नहीं हो तो, बाकी कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। मनकेश मोरवाल राम राम, गुरुजी राम राम, रितु कुमारी नमस्कार, राकेश बस्सी गुड इवनिंग, सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों, बहुत बढ़िया, ठीक है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और पहला जो क्वेश्चन है, Depog method of raising nursery in rice has been introduced from. Bharat में धान की नर्सरी तैयार करने के लिए डेपोग विधि किस देश से प्रचलन में लाई गई थी? ठीक है, तो इन राइस है ये, पहली बात तो ध्यान रखना ये किसमें है, राइस के अंदर है। In rice has been introduced from, फटाफट कमेंट करें, इंडोनेशिया, ताइवान, इजराइल और फिलीपींस। बहुत बढ़िया। सौम्या सिंह, करण ऑफिशियल, बाबूलाल, अनामिका, दीपिका जांगिड़, बाबूलाल, पूजा, सभी लोगों का स्वागत है। फटाफट कमेंट कीजिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। पूजा कमेंट करें डी, सौम्या सिंह सी कमेंट करें, agree by DP Yadav D comment करें, रितु कुमारी डी कमेंट कर रही है, देखते हैं किसका सही होता है। बहुत बढ़िया। नीलू ढाका डी कमेंट कर दिए, प्रताप कोचिंग सिरोही मनीला कमेंट करें भाई, मनीला, ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। संजना यादव, मनकेश मोरवाल, रामहरि गोरवाल, रितु कुमारी, रितु कुमारी का थोड़ा गलत है, बाकी सभी बच्चों का सही है, मनकेश मोरवाल का भी गलत है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, sorry option number D, Philippines. ठीक है, मनीला एक जगह है फिलीपींस के अंदर, वहां से वहां पर डेवलप किया गया था डेपोग मेथड। कहां पे किया था डेपोग मेथड? मनीला के अंदर किया था। राकेश थोड़ा सा अपना आंसर को सही कीजिए, वेरी गुड। अब देखो इस विधि में होता क्या है दोस्तों, डेपोग मेथड क्यों लाया गया प्रचलन में? भाई नॉर्मल जब हम राइस की नर्सरी लगाते हैं तो नॉर्मल नर्सरी को तैयार होने में 25 से 30 दिन लगते हैं, 25 से लेकर 30 दिन लगते हैं नॉर्मल नर्सरी को। लेकिन जो डेपोग मेथड है इसको अंदर, इसके अंदर दोस्तों 11 से 14 दिन के अंदर, 11 से 14 दिन के अंदर नर्सरी तैयार हो जाती है, सबसे पहली बात, ठीक है।
दूसरी बात दोस्तों, इस मेथड के अंदर जो हमें सीड रेट की जरूरत होती है वो होती है तीन किलोग्राम। ध्यान रखना सीड रेट, ध्यान रखना seed rate, seed rate तीन kilogram per metre square. Important चीज बता रहा हूं, जो बीज दर है वो तीन किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर की जरूरत होती है। तो ध्यान रखना दोस्तों, एक हेक्टेयर के लिए, एक हेक्टेयर अगर आपके पास जमीन है तो एक हेक्टेयर के लिए इस प्रकार की, किस प्रकार की दोस्तों, मीटर स्क्वायर जैसी 25 से 30, कितनी, 25 से 30 नर्सरी की जरूरत पड़ती है। 25 से 30 नर्सरी की जरूरत पड़ती है। तो 25 से 30 जब हमें नर्सरी की जरूरत पड़ रही है दोस्तों, तो ध्यान रखना इसका सीड रेट कितना हो जाएगा, पिछहत्तर से, पिछहत्तर से 90 किलोग्राम पर हेक्टेयर। अगर आपसे हेक्टेयर में सीड रेट पूछा जाता है तो पिछहत्तर से 90 किलोग्राम आ जाएगा। अगर आपसे मीटर स्क्वायर में सीड रेट पूछा जा रहा है तो सीड रेट कितनी आ जाएगी प्यारे दोस्तों, तीन किलो आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, तीन किलो आ जाएगी। Rishna Bishnoi good evening, good evening sir, ठीक है, बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग। संजना यादव, सुप्रिया चौधरी, सभी लोग वेरी गुड। अब देखिए दोस्तों, जो हमारा डेपोग मेथड है इसकी इंटरेस्टिंग बात और बताता हूं। डेपोग मेथड के अंदर जो सीड रेट तैयार होती है वो बिना सोइल के होती है, उसमें सोइल का बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं होता। मतलब लकड़ी के तख्ते लेते हैं, उसके ऊपर जो हमारे टाट आता है, बोरी का जो टाट आता है, उसको रखकर यहां पर सीड तैयार, सीड सॉरी जो पौध होती है वो तैयार की जाती है। तो ध्यान रखना, विदाउट सोइल, विदाउट सोइल यहां पर क्या होगी, पौध तैयार होगी। क्या होगी दोस्तों, पौध तैयार। तो पौध तैयार बिना सोइल के ही होती है। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कितने दिनों में की, मतलब कितने दिन में पौध तैयार हो जाती है। तो ध्यान रखना पौध दोस्तों 11 से 14 दिन के अंदर तैयार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in wet bed method of nursery raising of rice seedling would be ready for harvest at an age of. धान की नर्सरी तैयार करने की आर्द्र विधि में रोपाई के लिए पौधे तैयार कितने दिन में होते हैं? बहुत बढ़िया। दिव्या हरितवाल, asp jaipur, विवेक, सुप्रिया चौधरी, मनकेश मोरवाल, होडल, सुप्रिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोग बहुत बढ़िया आंसर कमेंट कर रहे हैं। फटाफट इसका आंसर कमेंट करें। Black death official A comment कर रहे हैं, भाई ए नहीं आएगा, अभी जो समझाया था ए बिल्कुल भी नहीं आएगा। Black death official, Pawan Meena, Piploda तीन कमेंट कर रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड। देखे देखते हैं किसका आंसर सही आता है। मनकेश मोरवाल बी कमेंट कर रहे हैं, विवेक, शाबाश, स्वामी।
सी कमेंट कर रहे हैं, जितेंद्र ए, पूजा ए कमेंट कर रही है, विक्या सी कमेंट कर रहे हैं, सौम्या सिंह डी कमेंट कर रही है। ओके ओके ओके, ऑलमोस्ट सभी बच्चे कंफ्यूज हैं, कुछ लोग बी भी कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग सी कमेंट कर रहे हैं। ध्यान रखना, देखो चौदह दिन, चौदह दिन तो अभी मैंने आपको बताया किसके लिए आ जाएगा, डेपोक के लिए। किसके लिए आएगा, डेपोक। डेपोक के लिए तो कौन सा आ जाएगा, चौदह दिन वाला। अगर हम बात करें इसका राइट आंसर, तो राइट आंसर होगा इसका option number C. Option number C is a right answer. 20 से 25 दिन लगते हैं दोस्तों किसके लिए, जो वेट बेड मेथड होता है इसमें नर्सरी राइजिंग का। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, वेट बेड मेथड में, वेट बेड जो मेथड है इसके अंदर जो नर्सरी का एरिया होता है, क्या नर्सरी एरिया, नर्सरी एरिया, तो नर्सरी एरिया होता है दोस्तों एक हजार मीटर स्क्वायर। कितना होता है, एक हजार मीटर स्क्वायर का अपन क्या रखते हैं इसमें एरिया रखते हैं। बात करूंगा दोस्तों सीड रेट की, किसकी सीड रेट की, किसके अंदर, वेट बेड मेथड के अंदर, तो सीड रेट अपन यूज करेंगे 40 से 50 किलो। कितना, 40 से 50 किलोग्राम हम पर हेक्टेयर यहाँ पे क्या यूज करेंगे, सीड रेट यूज करेंगे दोस्तों। इसके अलावा मैं बात करूं कि इसमें जो वेट बेड मेथड है उसमें कितने दिनों में तैयार हो जाती है नर्सरी, तो 20 से 25 दिनों के अंदर नर्सरी तैयार हो जाती है। ठीक है, very good very good very good. Supriya, Mankesh Morwal, Saumya Singh Hada, Vivek, black death official, सभी का सही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है, in rice depok seedling would be ready for transplant. Depok विधि जो धान की है उसमें नर्सरी रोपाई के लिए कितने दिनों में तैयार हो जाती है? 11 से 14 दिन, 14 से 17 दिन, 17 से 20 दिन या 20 से 23 दिन? फटाफट कमेंट कीजिए। सर सुपरवाइजर का न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है क्या विवेक? हाँ, कल न्यू बैच स्टार्ट हो गया एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का, कल होगा, हो गया नहीं होगा। ओके, बहुत बढ़िया। पवन पीपलोदा, सुप्रिया चौधरी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Saumya Singh, Mankesh Morwal, Supriya Chaudhary, Neelu Dhakar, black death official, Mankesh Morwal, Kamlesh Chaudhary, विकास, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए इसके लिए राइट हो जाएगा। मैंने अभी आप लोगों को सबको बताया भाई डेपोक जो मेथड है कहां से आया था, तो भाई साहब फिलीपींस से आया था, मनीला फिलीपींस से आया था। इस चीज के बारे में मैंने आपको बता दिया था। इसकी सीड रेट मैंने आपको बताई थी, क्या बताई थी? सीड रेट। सीड रेट कितनी बताई थी, फटाफट कमेंट करो। देखिए थ्री किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर बताई थी। भाई एक हेक्टेयर के लिए बताओ तो एक हेक्टेयर के लिए कितना हो जाएगा भाई, 20 से 25 हमको क्या जरूरत होती है, सॉरी 25 से 30 नर्सरी की जरूरत होती है, 25 से 30 इस प्रकार की नर्सरी की जरूरत होती है। आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो लगभग 75 से 90 किलो आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 75 से 90 किलो। तो एक हेक्टेयर के अंदर सीड रेट कितनी चाहिए? 75 से 90 किलोग्राम चाहिए।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है प्रोपेनिल या Stamp F herbicide should be apply in rice after transplanting. धान की रोपाई के कितने दिन बाद प्रोपेनिल खरपतवार नाशी का प्रयोग करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए है two day, two to four day after transplanting, यानी कि ट्रांसप्लांटिंग करने के दो से चार दिन बाद, छह से आठ दिन बाद ट्रांसप्लांटिंग के, ट्रांसप्लांटिंग के दस से चौदह दिन बाद, या दो वीक बाद। फटाफट कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बैच का टाइम एक बजे से रहेगा। तो नया बैच स्टार्ट हो रहा है कल एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का, उसका टाइम एक बजे से रहेगा। कितने बजे से रहेगा? एक बजे से। ठीक है, अब फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट करें। देखें, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सुप्रिया सिंह, सौम्या, मनकेश, विवेक, पवन सवाई माधोपुर, विकास, जितेंद्र, मनकेश, पूजा, सचिंद्र, दिव्या हरितवाल, सभी लोगों का, ऑलमोस्ट सभी लोगों का आंसर सही है। सभी लोग बी कमेंट कर रहे हैं, मोस्टली सब लोग कौन सा कमेंट कर रहे हैं दोस्तों? बी कमेंट कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए आप सभी का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बी। दूसरी बात, जो प्रोपेनिल है दोस्तों, कौन सा प्रोपेनिल? ये एक प्रकार का पोस्ट इमरजेंस, ध्यान रखना, पोस्ट इमरजेंस क्या है? हर्बिसाइड है। Post emergence, post emergence, post emergence मतलब अंकुरण के बाद। कब काम लेंगे? अंकुरण के बाद। साहब ये इंपॉर्टेंट है, अंकुरण के बाद काम लिए जाने वाला हर्बिसाइड है। दूसरी, अगर मान लो आपको ये स्टेजेस दिन में, डे में ना दे, आपसे लीफ स्टेज पूछ ले, तो ध्यान रखना जब चावल के अंदर तीन से चार लीफ स्टेज हो, तीन से चार लीफ निकली हुई हो, उस अवस्था में भी अपन को क्या कर देना है? प्रोपेनिल या स्टैम्प एफ थर्टी फाइव, जो स्टैम्प एफ थर्टी फोर है, उसके अंदर अपन इसको क्या कर सकते हैं? यूज कर सकते हैं। एक सेकंड, ये कौन है, ये एड्रेस पूछ रहे हैं, लॉक कर इसको। ठीक है, नेक्स्ट है the crescent occur in early stage of plant growth in rice. धान के पौधे की प्रारंभिक वृद्धि अवस्था में क्रेसेक किस रोग में बनते हैं? देखो एक क्रेसेक क्रेसेक एक क्या है दोस्तों? क्रेसेक एक प्रकार की स्टेज है, ठीक है, जो दोस्तों किसके, किस रोग में बनती है आप लोगों को बताना है। तो फटाफट कमेंट करें। बहुत बढ़िया, मनकेश मोरवाल, सुप्रिया चौधरी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, Saumya Singh, very good, very good, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सभी लोग फटाफट कमेंट कीजिए। अरे इतना टाइम कैसे लग रहा है कमेंट्स के अंदर?
लाइव कमेंट के अंदर इतना टाइम लग कैसे रहा है? Very good. Black death official नहीं पता सर, ओके। विकास सी कमेंट कर रहे हैं, फटाफट देखकर कमेंट करते जाए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, very good very good. Mankesh Morwal, Saumya Singh, Rinku, Mankesh Morwal, सभी लोग बहुत बढ़िया कमेंट कर रहे हैं। अब देखो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट जो डिजीज होती है, ठीक है, पत्ती धब्बा जो रोग होता है, जीवाणु पत्ती धब्बा जिसे हिंदी में बोला जाता है, उस डिजीज की वजह से क्रेशेक निकलते हैं। क्रेशेक का मतलब क्या होता है, जो पूरी की पूरी बाली है उसके अंदर काला काला सा क्या आ जाता है, पाउडर आ जाता है। अब साहब ये डिजीज होती किसकी वजह से है, तो यहाँ पे बैक्टीरियल पहले ही दे दिया। अब बैक्टीरियल के द्वारा होती है तो भाई बैक्टीरिया का नाम भी होगा, तो ध्यान रखना जेंथोमोनास ओराइजी किस बैक्टीरिया से होती है, जेंथोमोनास, लिख लीजिएगा जेंथोमोनास ओराइजी। जेंथोमोनास ओराइजी जो बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया के द्वारा कौन सी डिजीज होती है, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट डिजीज होती है। इस डिजीज का अगर हमें कंट्रोल करना हो दोस्तों तो हम 0.01% स्ट्रेप्टोसाइक्लिन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, 0.01% स्ट्रेप्टोसाइक्लिन। स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का हम लोग यूज करेंगे इसके यूज से, या फिर 0.3% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड। किसका, copper oxychloride, oxychloride, copper oxychloride से भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो bacterial leaf blight, causal organism या पैथोजन पूछे जेंथोमोनास ओराइजी, कंट्रोल पूछे 0.01% स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का यूज करेंगे और 0.3% क्रेशेक का। सर ये पता नहीं था, बस क्रेशेक का पता नहीं था, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है। अभी आप लोगों को ध्यान रखना है कि क्रेसेक जो अवस्था है, क्रेसेक अवस्था, क्रेसेक जो अवस्था है, इसमें क्या है, जिस टाइम पे जो नर्सरी होती है, क्या जब जब नर्सरी स्टेज में जो पौधा होता है, जब छोटा पौधा होता है, ट्रांसप्लांटिंग स्टेज में जब पौधा होता है, उस अवस्था में उसकी जो दाने बन, उसके जो पौधे बनते हैं, उसमें क्या होता है, ब्लैक ब्लैक पाउडर बनना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Tungro viral disease of rice is transmitted by, किस कीट के द्वारा धान का टुंगरो वायरस रोग फैलता है? ऑप्शन नंबर ए है stem borer, option number B है लीफ, लीर नहीं है ये लीफ है, okay, leaf roller, option number C है green leaf hopper, option number D है गंधी बग। फटाफट कमेंट करें। रितु कुमारी सर ऑप्शन में हिंदी, अरे ऑप्शन में हिंदी ही है, उसमें उसमें बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट को बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट ही बोलते हैं, टुंगरो को टुंगरो ही बोलते हैं। इसमें क्या ही हिंदी चाहिए, अब इसमें हिंदी चाहिए थी, इसमें बता दिया। इस टाइम बोल रहा, फटाफट कमेंट करें देखे। पवन सवाई माधोपुर, अनुजपाल, रिंकू गोयल, रितु सी कमेंट कर रहे हैं लोग, लगभग सभी लोग सी और बी में कंफ्यूज है। Supriya Chaudhary C, black death official B, Vikas B comment कर रहे हैं, Supriya C, Saumya A comment करिए, जितेंद्र बी कमेंट कर रहे हैं, पवन सवाई माधोपुर दो कमेंट कर रहे हैं, black death official B comment कर रहे हैं, अनुजपाल बी कमेंट कर रहे हैं। ऑलमोस्ट सभी बच्चों का गलत आंसर है, लीफ रोरल नहीं है। अरे ध्यान रखना, ग्रीन लीफ हॉपर कौन सा है? ग्रीन लीफ हॉपर, हरी पत्ती फुदका या फुदका हरी पत्ती जो होता है, ये दोस्तों टुंगरो का क्या करता है? ट्रांसमिशन। देखो ट्रिक बताता हूं, जीटी, जीटी तो सब याद रखते हो, गौरव टावर, अरे गौरव टावर तो सबको याद है, जयपुर में जो जो आया है सबको जीटी के बारे में पता है। तो जी यानी कि ग्रीन लीफ हॉपर फैला रहा है क्या? टी यानी कि टुंगरो वायरल डिजीज, क्या फैला रहा है? टुंगरो वायरल डिजीज फैला रहा है। अब देखो भाई साहब, जो ग्रीन लीफ हॉपर है इसका साइंटिफिक नेम होता है नेफोटेटिक्स विरिलेंस। क्या होता है? नेफोटेटिक्स। क्या होता है? नेफोटेटिक्स, नेफोटेटिक्स निग्रोविक्टस, निग्रोविक्टस, विक्टस, नेफोटेटिक्स निग्रोविक्टस इसका क्या होता है दोस्तों? साइंटिफिक नेम होता है। दो तीन और चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों, ठीक है, very good. GT A game भी होता है, okay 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 okay. Next question की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है dead heart and white head damage to rice caused by. धान में डेड हार्ट, ठीक है, वह व्हाइट हेड किस कीट के प्रकोप से होता है? Gall midge, leaf roller, army worm या स्टेम बोरर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया चौधरी जी, खेलो फिर खेलेंगे, जरूर खेलेंगे, टेंशन मत लो। Abhishek Rao sir, BSc agriculture exam कब होंगे? बीएससी एग्रीकल्चर एग्जाम सब यूनिवर्सिटी अपने अपने टाइम पे लेती है। अगर आप एंट्रेंस एग्जाम की पूछना चाहते हैं तो एंट्रेंस जो एग्जाम होंगे वो आफ्टर अप्रैल मई के बाद में हो जाते हैं, सब लगभग सारे एग्जाम होते हैं अप्रैल मई के बाद। अभिषेक सी कमेंट कर रहे हैं, अभिषेक राव सी कमेंट कर रहे हैं, Nora Fatehi, Rinku Goyal D comment कर रहे हैं, सुप्रिया डी कमेंट कर रही हैं, very good, Saumya B comment कर रही हैं, black death official D comment करिए, राम हरि डी कमेंट कर रहे हैं, black death official D, Supriya, Saumya B और डी में कंफ्यूज हो रही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। देखो दोस्तों, जो डेड हार्ट होता है, डेड हार्ट वो कौन करता है? स्टेम बोरर। कौन करता है? Stem borer. देखो इसको याद कराता हूं आपको भाई, ये हमारा क्या है? राइस का एक पौधा है। क्या है? राइस का छोटा सा ये पौधा है। ये राइस के अंदर क्या निकली हुई है? बालियां निकली हुई है। इस तरीके से गंदा सा डायग्राम बन रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग समझ लीजिए। अब साहब स्टेम बोरर, भाई बोरर का मतलब होता है छेद करना। यहां आप लोगों को दिखाई दे रहा है छेदन, छेद करना। जब भाई ये स्टेम के अंदर ही छेद कर देगा, स्टेम को इसने खाना स्टार्ट कर दिया, मतलब अंदर से इसे क्या कर देगा? खोखला बना देगा।
क्या कर देगा? खोखला बना देगा। अरे सीधी सी बात है, ये स्टेम को खा गया, स्टेम को खा गया तो क्या नीचे से पानी, भाई पानी तो सोइल से मिलता है, तो क्या सोइल से पानी ऊपर इसके ऊपर वाली जो लीव्स होती है या जो बाली होती है वहां पर पहुंच पाएगा? नहीं पहुंच पाएगा। अरे नहीं पहुंच पाएगा तो पौधा क्या हो जाएगा? सूख जाएगा। क्या हो जाएगा? सूख जाएगा। सूख जाएगा तो क्या हो जाएगा? मर जाएगा। यही तो पूछा है भाई, यही तो पूछा है, डेड हार्ट किस वजह से होता है। ठीक है, very good very good very good. Next question है सिल्वरी शूट और और है ये, और onion leaf symptoms of rice tillers is caused by. धान के पौधे के कल्लों में रूप रूप हला तना और प्याजी पत्ती के लक्षण किस कीट के कारण प्रकट होते हैं? महिमा चौध महिमा अग्रवाल, सुप्रिया चौधरी, विकास वर्मा, सुप्रिया, अभिकेश Abhishek Rao, Supriya black death official, Chaudhary ji, बहुत बढ़िया, संजना यादव, सभी लोग बहुत बढ़िया कमेंट कर रहे हैं। नोरा फतेही ए कमेंट कर रही है, रिंकू गोयल बी कमेंट, अरे रिंकू सी कमेंट कर रहा है, सुप्रिया ए कमेंट कर रही है, रिंकू सी कमेंट कर रहे हैं। भाई अभी तक एक भी बच्चे का आंसर नहीं आया, अभी तक सिंगल बच्चे का आंसर सही नहीं है। अरे काय की तैयारी कर रहे हो तुम लोग? तुम लोग सपने देखते हो सुपरवाइजर बनने के, डबल एओ बनने के, और तुम लोगों को ये नहीं पता ऑनियन लीफ सिम्टम किसका है। डबल एओ के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन है, डबल एओ एग्जाम में पूछा हुआ है, पुराने पेपर उठा के देख लेना, गारंटी से बोल रहा हूं, पूछा हुआ क्वेश्चन। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गाल मिज। दोस्तों कौन सी? गाल मिज। गाल मिज को दोस्तों गाल फ्लाई भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गाल फ्लाई भी बोला जाता है। जो गाल मिज है या जो गाल फ्लाई है, इसका साइंटिफिक नेम होता है आर्सेलिया। ध्यान रखना, आर्सेलिया ओराइजी, आर्सेलिया, आर्सेलिया ओराइजी, आर्सेलिया ओराइजी इसका क्या होता है? साइंटिफिक नेम होता है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। ये दोस्तों जैसे सिल्वर जैसी शूट, मतलब जो इसके शूट होते हैं, अब सब शूट बाई घड़े को तो घड़े बालक तो ऐसे होंगे जिसे शूट और स्टेम में नहीं। अब देखे कमेंट करो, देखे स्टेम क्या होता है और शूट क्या होता है। देखिए कमेंट करो, स्टेम क्या होता है, शूट क्या होता है, इनके बीच का डिफरेंस बता दो मेरे को। डिजीज, डिजीज और डिसऑर्डर, भाई रोग और विकार, हिंदी में भी लिख रहा हूं, रोग और विकार के बीच का डिफरेंस बता दो मेरे को। दोस्तों तुम सीड सीड और ग्रेन, सीड और ग्रेन यानी कि बीज व दाने के बीच का डिफरेंस बता दो। तुम लोग तैयारी कर रहे हो सुपरवाइजर की, तुम लोग तैयारी कर रहे हो जेट की, आईसीआर की। देखिए एक बार इसके अंदर तुम लोग बताओ, स्टेम तना होता है, शूट क्या होता है, ये बताओ मेरे को। स्टेम जब तना होता है तो शूट क्या होता है, फटाफट कमेंट कीजिए। अब देखो जो गाल मिर्च है इसे बोलते हैं और से लिया ओराइजी। सर जेट क्लियर करने के बाद बीएससी फ्री में होती है, ऐसा नहीं है। ये जेट क्लियर करने के बाद तुम्हें जो कॉलेज मिलती है ना वो मिलती है गवर्नमेंट, वहां की फीस फ्री के बराबर ही होती है। लगभग छह से सात हजार के अंदर तुम वहां पे जेट कर लोगे। अदरवाइज प्राइवेट में गए तो लगभग एक लाख रुपए वहां पे तुम्हारी फीस लगेगी, प्लस रहने का खर्चा, वो कुल मिलाकर दो से ढाई लाख रुपए पर ईयर पड़ेगा एक साल। शूट प्ररोह होती है, ठीक है, श्रृंखल को बोलते हैं शूट। अच्छा, सौम्या सिंह सीड बोने के लिए यूज होते हैं, ग्रेन खाने के लिए, ठीक है, मान सकते हैं ग्रेन खाने के लिए होते हैं, थोड़ा बहुत सही है। देखो मैं तुमको तीन चार चीजें क्लियर करा ही देता हूं आज, ठीक है। देखो सबसे पहले मैंने आपको बताया शूट, क्या बताया? शूट। दूसरा मैंने आपको बताया क्या? स्टेम। शूट और स्टेम में डिफरेंस दोस्तों, जब तक पौधा एक माह का होता है, मतलब एक माह से छोटा जब तक पौधा होता है, उस समय तक जो स्टेम होता है, उस समय तक जो दोस्तों तना होता है, उसको तो बोलते हैं शूट। और एक माह के बाद, एक माह के बाद का तना क्या कहलाता है? स्टेम कहलाता है। पहली बात, पहली बात। दूसरी बात दोस्तों, सीड, सीड और ग्रेन के बीच में बता देता हूं भाई। सीड और ग्रेन के बीच में सबसे छोटा सा डिफरेंस सुन लो। जो सीड होता है ना, इसके अंदर एम्ब्रियो, एम्ब्रियो यानी कि दोस्तों भ्रूण, एम्ब्रियो यानी हिंदी में क्या होता है? भ्रूण, भ्रूण जीवित होता है, एम्ब्रियो वाइबल होता है। लेकिन ग्रेन के अंदर एम्ब्रियो वाइबल हो भी सकता है, हो भी सकता है या नहीं भी, हो भी सकता है या नहीं भी। देख लो इंपॉर्टेंट है भाई। सीड बोएंगे, सीड बोने के पर्पज से भाई, प्लांटिंग पर्पज में काम आता है सीड। किसमें? प्लांटिंग पर्पज में। भाई प्लांटिंग तो जब होगी ना, जब बीज से पौधा तो जब बनेगा जब उसमें क्या हो, एम्ब्रियो। लेकिन ग्रेन तो हम खाएंगे, तो उसके लिए उसके अंदर भ्रूण हो या नहीं हो हमें कोई लेना देना नहीं होता। वेरी गुड पूजा, पूजा बोल रही है सर ग्रेन में एम्ब्रियो जीवित नहीं होता। नहीं होता नहीं बोल सकते, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, हमें कोई लेना देना ही नहीं होता। लेकिन दोस्तों सीड के अंदर हंड्रेड परसेंट एम्ब्रियो क्या होगा, जीवित होगा। पहली बात, इसे प्लांटिंग पर्पज में, इसे कंजप्शन, यानी कि खाने के अंदर हम यूज करेंगे किसे? अपन ग्रेन को। भाई ये मैच्योर ओव्यूल होता है, क्या होता है? मैच्योर ओव्यूल, मतलब परिपक्व अंडाशय होता है। ये परिपक्व हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। सीड, सीड दोस्तों पौधे का कोई भी भाग, पौधे का कोई भी भाग सीड कहला सकता है, पौधे का कोई भी भाग हो सकता है। जैसे भाई तना भी यूज कर सकते हैं, लीफ भी यूज कर सकते हैं, एटसेट्रा, कुछ भी हम योग यूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट मैं बात बताऊं दोस्तों किसके बीच में, रोग और विकार, डिजीज और डिसऑर्डर, रोग और विकार, डिजीज और डिसऑर्डर के बीच में आप लोगों को मैं डिसऑर्डर के बीच में दो तीन डिफरेंस बता देता हूं। सब रोग होते हैं ना, रोग वो हमेशा जीवित कारकों या लिविंग ऑर्गेनिज्म से होंगे। किससे होंगे? लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म या फिर आप बोल सकते हो जीवित कारकों से होते हैं क्या रोग। भाई ऑब्वियसली बात है, जैसे सब, जैसे वायरस, जैसे वायरस कौन सा? कोरोना, है ना। उसके अलावा जीवाणु, जीवाणु बोले तो बैक्टीरिया, जीवाणु बोले तो बैक्टीरिया। इसके अलावा फंगस हो सकता है, ठीक है, प्रोटोजोआ हो सकता है, कुछ भी, मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म से तो कौन सी होती है? डिजीज होती है। मैं डिसऑर्डर की बात करूं तो नॉन लिविंग, नॉन लिविंग या नॉन पैरासाइटिक, जैसे किसी भी न्यूट्रिएंट की कमी हो गई, टेम्परेचर अधिक हो गया, कम हो गया, इस वजह से क्या होती है दोस्तों? डिसऑर्डर होता है। मैं पानी पी लेता हूं दो मिनट तक। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कुछ बच्चों ने बहुत अच्छे कमेंट किया अभी मैंने देखा, ठीक है, जैसे पूजा हो गया, ब्लैक डेथ पूजा हो गई, ब्लैक डेथ ऑफिशियल हो गया, बहुत बढ़िया, चौधरी जी हो गए, ब्लैक डेथ ऑफिशियल, सभी लोगों ने बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे कमेंट किए। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, grassy stunt virus disease of rice is transmitted by. धान के अंदर ग्रासी स्टंट रोग का वाहक होता है। फटाफट कमेंट कीजिए भाई, जो ग्रेसी स्टंट रोग है इसका वाहक का काम कौन करता है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया। ग्रेसी स्टंट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चौधरी जी, करण ऑफिशियल, पूजा, आशीष कुमार सिंह जाटव, आशीष कुमार सिंह जाटव सी कमेंट करें भाई, सी नहीं आएगा, सी नहीं आएगा। सचिन सी कमेंट करें, रितु कुमारी बी कमेंट कर रही हैं, देखते हैं भाई किसका सही होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अभी तक सिंगल बच्चे का आंसर रितु कुमारी, राम हरि गोयल का सही है। ध्यान रखना ब्राउन प्लांट होपर, कौन सा? ब्राउन प्लांट होपर।
ब्राउन प्लांट हॉपर क्या करता है दोस्तों? ग्रेसी स्टंट जो डिजीज है ये किससे फैलती है? वायरस से फैलती है। इस डिजीज का ट्रांसमिशन का काम कौन करता है? Brown plant. Brown plant hopper का अगर मैं आपको साइंटिफिक नेम बताऊं तो उसका साइंटिफिक नेम होता है नीला प्रवाटा ल्यूजेंस। लिख सकते हो आप लोग, नीला, नीला प्रवाटा ल्यूजेंस, नीला प्रवाटा ल्यूजेंस इसका क्या होता है? साइंटिफिक नेम होता है। भाई एक तो ये कौन सी डिजीज का ट्रांसमिशन करता है? ग्रेसी स्टंट का। इसके अलावा एक और डिजीज होती है हॉपर बर्न। कौन सी होती है? हॉपर बर्न। ये हॉपर बर्न जो डिजीज है इसको फैलाने का काम भी कौन करता है? ब्राउन प्लांट हॉपर करता है। ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है गंधी bug insect attack on rice during, धान का मत, मतकुण पौधे की कौन सी अवस्था पर आक्रमण करता है? फटाफट कमेंट कर दीजिए। देखो ये आक्रमण करता है दोस्तों मिल्किंग स्टेज पर, दूधिया अवस्था पर। कब करता है? दूधिया अवस्था पर। अब देखो गंधी बग का नाम गंधी क्यों पड़ा? क्योंकि जो गंधी बग है ये अगर अटैक करती है तो एक उस फील्ड से बहुत बुरी दुर्गंध आती है, ठीक है, बहुत बुरी क्या आती है? दुर्गंध आती है। दूसरी बात साहब, जो गंधी बग है इसका अगर साइंटिफिक नेम की बात करें तो लेप्टोकोराइजा एक्यूला होता है। कौन सा होता है? लेप्टो लेप्टोकोराइजा कोराइजा एक्यूला, लेप्टोकोराइजा एक्यूला इसका साइंटिफिक नेम होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India productivity of banana is highest in. Bharat में केले की सर्वाधिक उत्पादकता वाला राज्य है वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरला, महाराष्ट्र। फटाफट कमेंट करें। जो पता था उसका आंसर तो आपने दे दिया ही पहले ही, और कोई बात नहीं, मेरे को पता होता है जो इजी क्वेश्चन है ना वो मैं खुद बता दूंगा, मेरे को पता है आप सभी लोग कर सकते हैं, ठीक है। आप फटाफट कमेंट करें। देखें, in India the productivity of banana is highest in, very good very good very good, बहुत बढ़िया। राम हरि गौरवाल भी कमेंट कर रहे हैं, ब्लैक डेथ तमिलनाडु, कमलेश सी, बहुत बढ़िया। ध्यान रखना दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तमिलनाडु के अंदर सर्वाधिक प्रोडक्टिविटी है। मैं बात करूं दोस्तों केले के अंदर दो चार चीजों के बारे में, जैसे एडिबल पार्ट की बात करते हैं भाई, इसका एडिबल जो पार्ट है, एडिबल पार्ट यानी कि खाए जाने वाला जो भाग है वो कौन सा है? तो meso and endocarp, meso plus endocarp, endocarp दोनों भाग। भाई सीधी सी बात है, जो एक फ्रूट है, एडिबल पार्ट का सीधा का मतलब क्या होता है? एक फ्रूट है, ये फ्रूट मान लो, ये फ्रूट के अंदर तीन चार लेयरें बनी रहती है, ये ये सबसे बाहर वाली लेयर को एपिकार्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एपिकार्प। क्या बोलते हैं? एपिकार्प। एपिकार्प का दूसरा नाम एक्सोकार्प भी है। क्या है? एक्सोकार्प। बीच वाली को क्या बोलते हैं? मीजोकार्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मीजोकार्प बोलते हैं। अंदर ही अंदर वाली को क्या बोलते हैं? एंडोकार्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंडोकार्प। अब बनाना आप खाते हो तो भाई एडिबल पार्ट पूछ रहे हैं खाने के, तो ऊपर ही ऊपर वाला पार्ट तो आप लोग हटाते ही हो, तो एपिकार्प तो इसके अंदर आएगा नहीं। हम इसके दोनों अंदर वाले पार्ट खा जाते हैं। दोनों पार्ट्स को क्या बोलते हैं? मीजो एंड एंडोकार्प बोलते हैं दोस्तों। ये चीज आप लोगों को। दूसरी बात दोस्तों, अगर विश्व में हाईएस्ट प्रोडक्शन, ध्यान रखना, विश्व में सर्वाधिक पैदा होने वाला फल, विश्व में, विश्व में सर्वाधिक, विश्व में सर्वाधिक पैदा होने वाला फल, उत्पादित होने वाला फल, उत्पादन होने वाला फल, होने वाला फल भी कौन सा है? केला है। मतलब सबसे ज्यादा प्रोडक्शन तो किसका होगा? केला का होगा। और सबसे ज्यादा क्षेत्र की अगर मैं बात करूं तो क्षेत्रफल है आम का। क्षेत्रफल इंडिया में भी आम का है और विश्व में भी। नेक्स्ट मैं बात करूं दोस्तों इसके प्रवर्धन की। देखो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। प्रवर्धन, बहुत बार प्रवर्धन पूछा जाता है, तो इसका प्रवर्धन होता है दोस्तों स्वाड सकर से। इससे होता है स्वाड सकर्स से इसका प्रवर्धन होता है, यानी कि प्रोपोगेशन किया जाता है स्वाड सकर से, जिसका जो वेट रखते हैं लगभग लगभग 500 से 700 ग्राम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following is the permanent method of preservation of food and vegetable? निम्न में से कौन सी प्रक्रिया फलों एवं सब्जियों के परिरक्षण की स्थायी विधि है? फटाफट राइट आंसर कमेंट करें। पाश्चुरीकरण, blanching, canning, bottling, exclusion of moisture. फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, black death official, Kamlesh Chaudhary, सभी लोगों का बहुत बढ़िया आंसर। ठीक है, देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्सक्लूजन ऑफ एयर। अगर हम पूरे के पूरे फ्रूट से या वेजिटेबल से उसके अंदर से मॉइस्चर अगर हम बाहर कर देते हैं तो वो बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। तो ये एक प्रकार का परमानेंट मेथड। द यूनिफॉर्म, देखो टाइम थोड़ा सा ज्यादा हो गया, आधा घंटा बचा है और हमें कम से कम अभी आधा घंटा में नहीं बचा और डबल क्वेश्चन लेने हैं, तो थोड़ा सा स्पीड बढ़ाइए। The uniform flowering in pineapple can be induced by the application of, किसके एप्लीकेशन से जो हमारा पाइनएप्पल है उसके अंदर फ्लावरिंग बढ़ती है? फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इसमें हम क्या यूज करेंगे? एम एच का यूज करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rupa is a improve variety of. देखो ये क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन गलत डाल दिए टाइपिस्ट ने, तो इस क्वेश्चन को आप कट कर दो, इसमें एम एच भी यूज नहीं करेंगे। ठीक है, एम एच भी यूज नहीं करेंगे, इसमें ऑप्शन ही नहीं दिया, इसमें यूज करेंगे अपन एथरल। ईथरल जो होता है ना, ईथरल, ईथरेल का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? ईथरेल का यूज करेंगे लगभग 20 ppm के अंदर, ठीक है। तो ये ऑप्शन उसने शायद टाइप इसने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया। नेक्स्ट है Rupa is a improve variety of, Rupa किसकी इंप्रूव वेराइटी है? रूपा फटाफट कमेंट करें। देखो रूपा, अरे वो गुजर वाली रूपा नहीं रे, यहाँ पे जो रूपा की बात हो रही है ना वो अपनी वेराइटी है। एक शोले मूवी है, शोले मूवी में भी आता है गोजर और रूपा, है ना। अरे सीताराम जी को बहुत पसंद है मूवी, रूपा नहीं है ना। फटाफट कमेंट करें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऑलमोस्ट सभी बच्चों का सही आंसर आ रहा है। ओके, इसका राइट आंसर जाएगा वालनट, अखरोट की वैरायटी है कौन सी? रूपा। अब देखो अखरोट से मैं दो तीन क्वेश्चन बता देता हूं। अखरोट, अखरोट से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है हाईएस्ट फैट किस फ्रूट के अंदर होता है, तो ध्यान रखना अखरोट फैट प्रतिशत हाईएस्ट होती है, हाईएस्ट फैट पाया जाता है। कितना पाया जाता है तो ये भी चीज ध्यान रखना, लगभग 64.5, 64.5% क्या पाया जाता है? फैट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following variety of mango is developed by clonal selection and bears fruit regularly? निम्न में से आम की कौन सी किस्म क्लोनल सिलेक्शन, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लोनल सिलेक्शन द्वारा विकसित की गई है तथा नियमित फल देती है। फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अरे मैंने रूबी नहीं पूछा था, मैंने रूपा पूछा था। कुछ लोग बोल रहे हैं सर रूप रूबी तो अनार की होती है, वो होती है, लेकिन अपन ने रूपा पूछा, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। अब देखिए क्लोनल सिलेक्शन, भाई क्लोनल सिलेक्शन जैसी वैरायटी है सेम वैसी वैरायटी डेवलप करना, तो दशहरी 51 ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, दशहरी 51 वैरायटी डेवलप की है क्लोनल सिलेक्शन। क्लोनल जो सिलेक्शन हुआ है वो किससे हुआ है? दशहरी किस्म से। दशहरी जो पुरानी किस्म थी इसी किस्म के क्लोनल सिलेक्शन से डेवलप हुई है दशहरी 51। मैं दो चार वैरायटी और आपको बता देता हूं आम की इंपॉर्टेंट। एक वैरायटी है अल्फांजो, कौन सी है? अल्फांजो। अल्फांजो जो वैरायटी है दोस्तों, ये वैरायटी सबसे ज्यादा निर्यात की, ठीक है, सबसे बेस्ट ब्रीड है, सॉरी सबसे बेस्ट किस्म है किसकी? आम की। इसे हाफुस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, हाफुस, थोड़ा ऊपर कर दीजिएगा, इसे हाफुस के नाम से भी जाना जाता है। सबसे बेस्ट वैरायटी है, बेस्ट वैरायटी कैसी है? बेस्ट वैरायटी है मैंगो की।
ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, दो चार और वैरायटी लिख लीजिए, जैसे चौसा। चौसा की बात करूं दोस्तों तो ये सबसे मीठी वैरायटी है, स्वीटेस्ट वैरायटी, सबसे मीठी कौन सी है? चौसा है। जैसे मैं बात करूं सिंधु की, तो सिंधु क्या है? सीडलेस है, बीज रहित किस्म है, सीडलेस वैरायटी है कौन सी? सिंधु। ठीक है, और वैरायटी आगे अगली क्लास में बताएंगे आपको, टेंशन मत लो। Which of fruit are botanically called hesperidium? निम्न फलों में से कौन से फल को वानस्पतिक रूप से हेस्पेरिडियम कहा जाता है? जैकफ्रूट, ऑरेंज, लीची या फिर एप्पल? सबसे मीठी किस्म चौसा। वेरी गुड, फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। Black death official, Vikas Ram Hari DK, Durgesh black official, Chaudhary ji, Akash Rathore, Jatin Punia, Sanjana Yadav, सभी लोग शानदार कमेंट कर रहे हैं। बहुत बढ़िया दोस्तों, शाबाश, बहुत बढ़िया। अब देखिए हेस्पेरिडियम क्या होता है। हेस्पेरिडियम, हेस्पेरिडियम जो दोस्तों फ्रूट टाइप है, इसके अंदर जितने भी फ्रूट, जितने भी फ्रूट जिनके अंदर आप लोगों को एक प्रकार की हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिखेगी। कैसी? हेयर लाइक, जिसे अपन हिंदी में क्या बोलते हैं? तूतड़े बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तूतड़े। भाई ऐसे नहीं बोलते तूतड़े लटक रहे, तो उस प्रकार की जो स्ट्रक्चर होती है वो किसमें होती है? संतरा में। जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं सभी के अंदर हेस्पेरिडियम आएगा। ओके, जितने भी सिट्रस के फ्रूट है सभी में क्या आएगा? हेस्पेरिडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Oliver is a polyembryonic variety of which fruit? तो ऑलिवर किस फल की बहुभ्रूणीय किस्म है? फटाफट कमेंट कर दीजिए। देखें, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार दोस्तों। ऑलिवर किसकी है? रितु कुमारी सर आपने मेरा क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया, वापस आपका एक बार क्वेश्चन टाइप कीजिए, मैंने आपका क्वेश्चन देखा ही नहीं, क्या क्वेश्चन था? आ, राम हरि गौरवाल चौधरी जी, एम के सर बूंदी वालों का भी नाम ले लिया करो। एम के, अरे एम के भाई नाम मैं ले लेता हूँ जितनों का दिखता है, ये कमेंट बहुत फास्ट चलते हैं, बहुत फास्ट चलते हैं कमेंट, आपको पता है लगभग पचास साठ बच्चे जुड़ते हैं तो पचास साठ के कमेंट एकदम स्पीड से चलते हैं। ठीक है, लाइन बहुत good, very good. Sir JET qualification करने के लिए ट्वेल्थ क्लास में कितने मार्क्स चाहिए? ट्वेल्थ क्लास के अंदर कितने मार्क्स चाहिए बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, लेकिन जब हम पीजी करते हैं ना, पीजी, पीजी के अंदर मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट। अगर आप जनरल से हैं तो सिक्सटी फाइव परसेंट चाहिए, बाकी जेट पास करने के लिए इस प्रकार की कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है, बस आप लोग पास हो जाओ, जेट के अंदर भी आप लोग क्वालिफाई कर सकते हैं। ओके, वेरी गुड। ऑलमोस्ट बच्चों ने बी कमेंट किया है, सभी बच्चे मैंगो कमेंट कर रहे हैं, सॉरी सभी बच्चे सी कमेंट कर रहे हैं मैंगो, आ, मतलब आप लोगों ने बी कमेंट किया तो बी एकदम गलत है। ध्यान रखना, क्वेश्चन आपसे पूछा है ऑल्यूर, और ऑल्यूर किसका है? आम का। किसका है? आम। अरे आरपीजी ने इतना, आरपीजी क्या, और राकेश जी ने इतना अच्छे से आप लोगों को पढ़ाया है, ऑल्यूर आपको बताया है। ऑल्यूर के अलावा दोस्तों आपको मूल गोवा बताया होगा, मूल गोवा के अलावा आप लोगों को बप्पा काई बताया होगा, बप्पा काई। ये सारे के सारे जो रूट स्टॉक है दोस्तों इसके हैं, ये आम के हैं। इसके अलावा आपको चंद्रकरण बताया होगा, चंद्रकरण। अरे पढ़ लिया करो, क्यों घर वालों को बर्बाद कर रहे हो, है? मतलब इतने सिंपल क्वेश्चन तुम लोग गलत करोगे, इतनी भी मेरे को उम्मीद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a stem vegetable. निम्न में से एक तना शाक भाजी कौन सी है? भाजी खाने वाली पाव भाजी नहीं, स्टेम वेजिटेबल की बात कर रहे हैं हम लोग, है ना। कैरेट, स्वीट पोटैटो, नॉल खोल, रेडिश। इसका राइट आंसर होगा नॉल खोल। मेरे को पता है एक भी बच्चे को, एक भी बच्चे को नहीं आएगा, दो चार बच्चों को छोड़ दे दो। Edible banana fruit is seedless because of. खाने योग्य केले के फल में केले के फल बीज रहित होते हैं, किस वजह से बीज रहित होते हैं? फटाफट कमेंट कीजिए। एम के कमेंट कर रहे हैं, black death official, Sanjana Yadav, black death official, Chaudhary ji, Vikas Verma, Ram Hari, Bunty, Pooja, Pooja C comment कर रही हैं। ओके सी कमेंट करें, M K Chaudhary, Pooja, black death official, Ram Hari Gorwal, सभी लोगों का सही है। ध्यान रखना, वेजिटेटिव पार्थेनोकार्पी, वेजिटेटिव पार्थेनोकार्पी से क्या होता है? सीडलेस फ्रूट डेवलप होता है किसका? बनाना का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ratna variety of mango is a cross of. Ratna जो वैरायटी है मैंगो की, ये किस किस का क्रॉस है? फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। Vikas Chhawa, okay, Pooja C comment कर रही है, सी कमेंट कर रही है, विकास वर्मा जी सर कमेंट कर रहे हैं, चौधरी सी कमेंट कर रहे हैं, बंटी भरतपुर वालों का नाम भी ले लो सर, भरतपुर के बंटी सिंह जी, महिमा अग्रवाल ए कमेंट कर रही हैं, महिमा अग्रवाल ए कमेंट कर रही हैं, संजना सी कमेंट कर रहे हैं, राम हरि ए कमेंट कर रहे हैं, कमलेश सी कमेंट कर रहे हैं। अरे नॉनसेंसो, इसका राइट आंसर है सी। कौन सा है? सी, ऑप्शन नंबर सी। भाई रत्ना हर टीचर बता रहा है, आर एन ए, सारे के सारे टीचर तुम्हें ट्रिक बताते हैं तो भी तुम्हें कोई फायदा नहीं है। अरे रत्ना दिख गया ट्रिक यानी आर एन ए। रत्ना किस किस से बनी? नीलम और अल्फांजो से बनी। किस किस से बनी रे? नीलम और अल्फांजो से बनी। इसी प्रकार दो चार और वैरायटी देख लो। एक आती है आम्रपाली। कौन सी आती है? आम्रपाली। जो आम्रपाली वैरायटी है दोस्तों, ये बनती है नीलम और अल्फांजो से, सॉरी ये जो वैरायटी है ये बनेगी दोस्तों आपकी दशहरी और नीलम से। किससे बनेगी? दशहरी, दशहरी और नीलम। दशहरी और नीलम के क्रॉस से कौन सी वैरायटी बनेगी? आम्रपाली। इसकी अगर आप लोग ट्रिक याद करें तो डीएनए हो सकता है। क्या हो सकता है? डीएनए, यानी कि दशहरी, नीलम और इससे बनी कौन सी? आम्रपाली। कौन सी बनी? आम्रपाली। आम्रपाली दोस्तों इस ये अपने जो किचन गार्डनिंग होती है, किचन गार्डनिंग या हाई डेंसिटी प्लांटिंग एचडीपी के लिए सबसे सुटेबल मानी जाती है। लगभग 2.5 या 2.25 इंटू 2.25 इसकी क्या होती है? 2.25 इसकी क्या होती है? स्पेसिंग रखी जाती है। इसी प्रकार से अपन बात करें सिंधु, जो सिंधु वैरायटी है, सिंधु का आपको अगर मैं आपको क्रॉस याद करवाऊं तो आर ए एस से याद कर लो। इससे आर ए एस। अब आर ए एस कैसे? जैसे कि रत्ना का क्रॉस किससे कराएंगे दोस्तों? रत्ना का क्रॉस अल्फांजो से कराएंगे। रत्ना का क्रॉस किससे कराएंगे? अल्फांजो से कराएंगे, अल्फांजो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Finest wool in Rajasthan produce by, Rajasthan में भेड़ की सबसे अच्छी ऊन उत्पादक नस्ल है मगरा, सोनाड़ी, नाली और चोकला। फटाफट कमेंट कीजिए। Very good, very good, very good. Sanjana, Ritu Kumari Chaudhary, ब्रेकडर ऑफिशियल, कमलेश चौधरी जी। देखो मेरी आवाज जैसे जैसे क्लास का टाइम बढ़ता जाता है मेरी आवाज धीरे होती जाती है, पूरा का पूरा जोश ठंडा हो जाता है तुम्हारे आंसर देख के। तुम्हारे आंसर इस टाइप के नहीं होते कि मेरा जोश बना रहे। मैं सोचता हूँ कि क्यों ही मैं गला फाड़ रहा हूँ, आराम से पढ़ा लेता हूँ। वो एक घंटा पढ़ाना, एक घंटे में पढ़ूंगा, ऐसा मिलेगा, खत्म बात। पढ़ लिया करो थोड़ा घना, क्यों घर वालों को बर्बाद करने में तो है। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा आएगा? Option number D, Chokla. Almost सभी का सही है ये तो। राम हरि गोरवाल, ब्लैक ब्लैक डेथ, संजना ये भी गलत कर रही है। अरे क्या हो रहा है ये, है? ध्यान रखना चोकला, चोकला के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चोकला को राजस्थान की, राजस्थान की मेरिनो, राजस्थान की मेरिनो भी कहते हैं। अब सब मेरिनो क्यों कहते हैं? अरे भेड़ की सबसे बेस्ट जो ब्रीड है ना वो कौन सी है? मेरिनो। तो राजस्थान की मेरिनो मतलब राजस्थान की सबसे बेस्ट ब्रीड बताते हैं किसको? इसको। अब राजस्थान में दोस्तों जो शेखावाटी क्षेत्र है वहां पर इसे छापर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? छापर या शेखावाटी भी, छाकर या छापर या शेखावटी ब्रीड के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसकी जो नाक होती है रोमन नोज होती है, रोमन नोज होती है, रोमन नोज होती है। और इसकी जो best quality, best quality wool production, quality wool होता है राजस्थान के।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है tallest breed of sheep in India. India में शीप की जो टालेस्ट ब्रीड है वो कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए है नेल्लोर, दूसरी Deccani, option number C Sonadi, option number D Nali. फटाफट कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पूजा कमेंट कर रही है Chokla, merino of Rajasthan, black dash official. मैंने तो सही बोला है सर, हाँ तुमने सही बोला है। बंटी सिंह डी कमेंट कर रहे हैं, Chaudhary ji, black death official, Chaudhary, black death official. हल्की, अरे हल्की नहीं होती रे। पूजा ए कमेंट कर रही है, black death official C comment कर रहे हैं, black death official C comment कर रहे हैं, पूजा नेलोरी कमेंट कर रही हैं, ओके। राम हरी ए कमेंट कर रहे हैं और बाकी सभी बच्चों के गलत आंसर हैं, राम हरी और पूजा के सही आंसर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेलोरी जो ब्रीड है, नेलोरी किसके लिए है? टालेस्ट ब्रीड है, किसकी? शीप की। कहां से आई? ध्यान रखना आंध्र प्रदेश इसका ओरिजिन प्लेस है। ओके, नेक्स्ट है dual purpose breed of sheep. Sheep की ड्यूअल पर्पस ब्रीड कौन सी है? फटाफट राइट आंसर कमेंट करें, ठीक है, फटाफट राइट आंसर कमेंट कर देखें। शीप की ड्यूअल पर्पस ब्रीड, ध्यान रखना शीप की जो ड्यूअल पर्पस ब्रीड है वो है मंडिया। कौन सी है? मंडिया है। ओके, नेक्स्ट ब्रीड है most popular fine wool breed is of the world. विश्व में, विश्व से, विश्व में, विश्व में सबसे प्रचलित ऊन वाली भेड़ की नस्ल है रेम्बुलेट, लिनकोलन, कॉरिडोल और मेरिनो। फटाफट कमेंट करें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Mahima, Pooja, Ritu Kumari, black death official, सभी लोग बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश दोस्तों, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ऑलमोस्ट सब बच्चों के राइट आंसर है मेरिनो। जो मेरिनो है दोस्तों, मेरिनो के अंदर आपको चार पांच बातें भाई, इसका ओरिजिन प्लेस, इसका ओरिजिन प्लेस है स्पेन या फिर आप बोल सकते हो फ्रांस। क्या बोल सकते हो? फ्रांस। दूसरी बात, best quality, best quality wool, पूरे वर्ल्ड में सबसे बेस्ट क्वालिटी की वूल देती है तो कौन सी बोलती है? मेरिनो। मेरिनो की हाईएस्ट वूल प्रोडक्शन होता है, कितना हाईएस्ट वूल प्रोडक्शन भी कौन करती है? मेरिनो, लगभग आठ से नौ किलोग्राम पर ईयर, पर ईयर करती है। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, ringing practice in, ringing practice है वो किसमें की जाती है? छल्ला विधि किसमें की जाती है? Sheep, goat, camel and poultry. फटाफट कमेंट करें। सर हॉर्टिकल्चर में हमें पढ़ाया नहीं, अभी एनिमल हस्बेंड्री में आप कुछ भी चलो राइट बता।
ये एनिमल हस्बेंड्री, आई थिंक एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है। Very good very good very good. Chaudhary Singh, Ramhari, ए कमेंट करें लोग, ए कमेंट करें, मोस्टली बच्चे ए कमेंट करें। शीप। अब घने बालक तो होंगे, वो बोलेंगे सर रिंगिंग, रिंगिंग तो हमने हॉर्टिकल्चर में पढ़ा था, जब पेड़ की छाल उतार रहे थे उसे हम रिंगिंग कह रहे थे, है ना, यही ना। ओके, अब देखिए जो रिंगिंग होता है, देखो तीन टर्म बता रहा हूं। पहली आती है शियरिंग, पहली क्या आती है? शियरिंग। शियरिंग का मतलब होता है ऊन, भाई भेड़ की, भेड़ की, भेड़ के शरीर से, ठीक है, ऊन को हटाना, removal of, removal of wool, removal of wool from, from sheep body. Sheep के शरीर से अगर हम हटा रहे हैं तो उसे तो क्या बोलते हैं? शियरिंग बोलते हैं। दूसरी टर्म आती है आई, क्या आती है? आई, मतलब भेड़ की आंखों के आसपास से, आईज के आसपास से अगर हम वूल हटा रहे हैं उसे क्या बोलेंगे? आईंग बोलेंगे। नेक्स्ट आता है रिंगिंग। रिंगिंग का मतलब होता है दोस्तों जो भैंस, जो सॉरी शीप है, शीप का जो आ, उसका जो पेनिस वाला जो एरिया होता है, या फिर आप बोल सकते हो जो उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं उसके आसपास से, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के आसपास से वूल को हटाना, ध्यान रखना, रिंगिंग कहलाता है। रिंगिंग मेनली मेल एनिमल इसमें की जाती है, मेल एनिमल में की जाती है दोस्तों, ठीक है। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर नए जज्बे के साथ, नए जुनून के साथ। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।